basket fitting करने का तरीका क्या होता है, कुछ ही मिनट में आप भी इस वीडियो को देखने के बाद सीखने वाले हो। कुछ ही मिनट की ये वीडियो रहेगी कंप्लीट डिटेल के साथ। इस वीडियो में मैंने जानकारी को शेयर किया है। अगर आप इस तरह से दराज को बनाते हैं, बास्केट की फिटिंग करते हैं, तो काफ़ी स्मूथ आपकी दराज भी चलेगी, प्लस काफ़ी अच्छी फिनिशिंग भी आएगी। हेलो दोस्तों, मैं जीशान सैफ़ी। इस वीडियो में आप देखने वाले हो चैनल वाली दराज को कैसे बनाया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं तो हमने इसके अंदर ये SS basket fitting की है, प्लस इसकी जो प्लाई का मत्था होता है इसकी फिटिंग की है। basket fitting करने का तरीका क्या होता है, कुछ ही मिनट में आप भी इस वीडियो को देखने के बाद सीखने वाले हो। कुछ ही मिनट की ये वीडियो रहेगी कंप्लीट डिटेल के साथ। इस वीडियो में मैंने जानकारी को शेयर किया है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हमारी बास्केट चल रही है, तो आप भी इतनी ही स्मूथ बास्केट को चला सकते हैं इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद। इस वीडियो को ध्यान से देखना और कुछ ही मिनट में पूरा प्रोसेस आप भी सीख जाओगे और दराज को बनाने का सही तरीका आप तक पहुंच पाएगा। तो वीडियो को शेयर भी कर देना।
SS basket fitting होने वाले एरिए पर भी नज़र डाल लेते हैं। बात करें इसकी चौड़ाई की 18 इंची दो सूत है। अगर बात करें इसकी लंबाई की यानी हाइट की तो 25 इंची दो सूत है। तो इतने एरिए में हमें तीन बास्केट की फिटिंग करनी है। नंबर वन पर हमारी कटलरी आएगी जो कि सबसे ऊपर आएगी, उसके नीचे छः इंची की प्लेन बास्केट आएगी, फिर से उसके नीचे आठ इंची की प्लेन बास्केट आएगी। तो ये बास्केट के साथ में हमें कुछ अटैचमेंट मिल जाते हैं इसकी फिटिंग के लिए, कटलरी के साथ भी मिल जाते हैं और प्लेन बास्केट के साथ भी मिल जाते हैं। उसके बाद तीनों बास्केट को अपनी जगह पर रख के चेक कर लेना है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं तो हमने ये पार्टीशन एल पत्ती से खड़े किए हुए हैं। तो जैसे हम सत्रह इंची की इसमें बास्केट लगा रहे हैं तो हमने अट्ठारह इंची के एरिया को उधर छोड़ा है ताकि जब हम इसमें चैनल लगाएं तो हमारा परफेक्ट साइज आ जाए। जैसे कि आप बास्केट देख ही सकते हैं तो ये बीस इंची की हमारी इसकी लेंथ है बास्केट की। तो ये जो प्लेन बास्केट होती है इसमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं जहाँ पर हम चैनल की फिटिंग करते हैं ये कुछ एरिया ओवर होता है तो हमें हथौड़ी की मदद से इसको सीधा कर लेना है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। अगर आप इस तरह से कुछ इस एरिया को सीधा कर लेते हैं, जो पत्ती होती है इसको सीधा कर लेते हैं हथौड़ी की मदद से, तो हमारा जो चैनल होता है वो काफ़ी परफेक्ट तरीके से इसके अंदर फिट हो जाता है। और जब हम बास्केट की फिटिंग करते हैं तो फिटिंग भी काफ़ी अच्छी हमारी फिटिंग बास्केट की आ जाती है। तो उसके बाद जब ये सीधा हो जाता है तो एक प्लाई को भी चेक कर सकते हैं, प्लाई को रखकर, ताकि जो पत्ती है हमारी वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों जो चैनल होता है वो सीधी जगह पे काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो जैसे कि आप देख ही सकते हैं तो ये हमने दो चैनल को इसमें इंस्टॉल करना है, यानी इसमें पत्ती जो है इस पर दो चैनल को लगा लेना है। जो चैनल के आगे एक्स्ट्रा पत्ती होती है उसको ही लगाना है, सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो बास्केट पर कंपनी का लोगो आता है, जो इसका अगला फ्रंट होता है, जैसे कि स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, तो इसको बास्केट के लोगो की साइड पर रखना है। और ये बास्केट में पैच को टाइट करने के लिए कुछ अटैचमेंट दिए होते हैं, तो इसी अटैचमेंट के अंदर पैच को टाइट कर लेना है। तो इसमें इस बात का ध्यान रखना है, जैसे हमने एक इस वाली साइड पर बास्केट चैनल की फिटिंग की है, सेम इसी तरीके से दूसरी वाली साइड पे भी हमें फिटिंग करनी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक सूत आगे पीछे हो जाए, तो इस बात का खास ध्यान रखना है, क्योंकि वीडियो से भी काफ़ी अच्छा आइडिया मिल जाता है। दोस्तों उसके बाद जब हमारा चैनल लग जाता है तो बास्केट में जो है काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती हैं, तो इसमें चैनल हमारा सीधा नहीं लग पाता, तो उसको भी चेक कर लेना है प्लाई की मदद से, सीधी पट्टी की मदद से उसको भी चेक कर लेना है। तो दोस्तों इसी तरह से दोनों साइड जो चैनल की पत्ती होती है उसको बास्केट पर फिटिंग कर लेना है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हो। तो उसके बाद जब इसकी फिटिंग हो जाए फिर से एक नज़र इस पर मार लेनी है, डाल लेनी है, ताकि हमें एक आइडिया रहे कि जो हमने चैनल की फिटिंग की है वो सीधा है या फिर नहीं है। अगर फिर भी आप नज़र से नहीं देख सकते तो एक सीधी पट्टी से भी चेक कर सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा हमें पट्टी से भी आइडिया मिल जाता है और हमारा चैनल काफ़ी अच्छे से फिट हो जाता है। उसके बाद इसमें दोनों चैनल की फिटिंग कर लेनी है फाइनल। फाइनल फिटिंग हो चुकी है, उसके बाद ये रेडी है। इसका मत्था जो होता है, उसका फ्रंट मत्था होता है, उससे आप देख ही सकते हैं हमारा चैनल तकरीबन ये डेढ़ से दो सूत पीछे है, तो इतना पीछे होना चाहिए, बिल्कुल फेस में नहीं होना चाहिए। तो इस बात का खास ध्यान रखना है। जब हमारा चैनल लग जाता है तो इसमें एक इंची की जगह एक्स्ट्रा बच जाती है। दोस्तों इसमें अब इस बात का ध्यान रखना है, जैसे कि आप देख रहे हैं तो हमारी जो ये बास्केट की चौड़ाई है ये सत्रह इंची है, तो हमने एक इंची का इसमें चैनल लगा दिया तो अभी अट्ठारह इंची हो गई। तो हमने ये जो बॉक्स बनाया है एल पत्ती से, ये दो पार्टीशन को खड़ा किया है, तो इसके जो हमने एरिया रखा है अंदर अंदर ये अट्ठारह इंची दो सूत रखा है। जो न्यू लोग होते हैं वो एक ही टाइम में बास्केट की फिटिंग कंप्लीट ना करें, जो इसका बॉक्स बनाए दो सूत लूज़ ही बनाए, तो काफ़ी आसानी से आप बास्केट फिट करना सीख सकते हैं। बास्केट लगने वाला एरिया है, इस पर हमने तीन इंची पे मार्किंग कर ली और राइट एंगल की मदद से बड़ा वाला जो राइट एंगल होता है उससे मार्किंग इस तरह से उतार लेनी है दोनों साइड पर तीन इंची की मार्किंग करके। तो इस तरह से अगर आप बास्केट लगाते हैं तो काफ़ी आसानी से बास्केट को लगाना सीख सकते हैं, काफ़ी जल्दी भी बास्केट आप लगा पाओगे। तो इसको अच्छे से इसका मेजरमेंट कर लेना है। ये जो हमने तीन इंची पर मार्किंग की है, जैसे कि आप देख ही सकते हैं, इस मार्किंग पर हमें बीस नंबर की जो हमारी बारीक वाली कीलें होती हैं उसको लगा लेना है। एकोरेट बिल्कुल मार्किंग पर ही लगाना है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि कील ऊपर नीचे हो जाए। तो बिल्कुल एकोरेट मार्किंग पे कीलों को लगा लेना है। चारों साइड मार्किंग होने के बाद जो हमारी बास्केट है इस पर एक जगह चैनल को लगा लेना है, यानी दोनों साइड या एक साइड चैनल को लगा लेना है। उसके बाद इसका जो फ्रंट होता है उसको चेक कर लेना है कि हमारा चैनल कितना पीछे है और हमें ये जो प्लाई पर चैनल की फिटिंग करनी है वो कितने पीछे करनी है। तो तकरीबन ये हमारा दो सूती पीछे चैनल आता है अगर इस तरह से हम बास्केट की फिटिंग करते हैं तो। दोस्तों ये मैंने लूज़ रखा है चैनल, अपने हिसाब से हम इसको एडजस्ट कर लेंगे। ये जो माइका के टुकड़े हैं मैंने तीन तीन टुकड़े इसके पीछे लगा दिए, क्योंकि ये अट्ठारह इंची की हमारी बास्केट है तो हमने ये सवा अट्ठारह इंची का अंदर का पार्टीशन रखा है, क्योंकि जो न्यू लोग होते हैं वो फर्स्ट टाइम में फिक्स दराज को, फिक्स बास्केट को नहीं लगा सकते। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी बास्केट लगाएं तो एरिया को थोड़ा सा सूत दो सूत लूज ही रखें। तो हमने एक चैनल लगा दिया, उसके बाद आप देख ही सकते हैं तो ये हमारा गैप हमें दिख जाता है। तो ये इसमें हमारा कुछ इतना रेंच है जैसे कि आप सीधा देख ही सकते हैं। उसके बाद इसका जो सारा खेल होता है वो फ्रंट का होता है। कुछ इस तरह से प्लाई की सीधी पट्टी को रख के चेक कर लेना है, ताकि जब हम इसके आगे मत्था लगाएं तो उसकी फिटिंग काफ़ी अच्छे से एक ही टाइम में आ जाए, क्योंकि दराज को ये जो SS basket की फिटिंग होती है कभी-कभी काफ़ी ज़्यादा टाइम इसमें लग जाए, इसकी सेटिंग में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो दोस्तों जैसे हमने इसके सामने वाला चैनल की फिटिंग की, सेम इसी तरीके से इस कील पर चैनल को रखना है। जितना हमने गैप जो हमारी प्लाई की फेस है इससे पीछे रखा है डेढ़ दो सूत, सेम उतना ही गैप दूसरे वाले चैनल पे भी रख लेना है। उसके बाद इसकी जो पैकिंग है वो रख देनी है। जब हमने एक बास्केट का चैनल लगाया था उसके बाद हमें इसमें ग्रुप दिख गया था, तो उसके बाद हमने जो ग्रुप था उसमें पैकिंग को रख के पहले ही चेक कर लिया था कितनी पैकिंग किस जगह पर रखनी है ताकि हमारा चैनल परफेक्ट आ जाए। तो दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं एक हमारी बास्केट लगकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। यानी अभी हमने इसमें चैनल में एक ही पेंच लगाया है, फिलहाल अभी ये फिक्स नहीं हुई है। उसके बाद आठ इंची के नीचे लग चुकी है। उसके बाद आठ इंची के ऊपर हमें छः इंची की प्लेन बास्केट लगानी है। तो इसका भी सेम प्रोसेस है, हमने इस बास्केट के ऊपर ही इसको रख लिया है, तो हमें ये डेढ़ इंची ऊपर करके लगानी है। उसके बाद इसमें ग्रुप जो है ये जैसे कि आप चैनल पर देख सकते हैं, तो पहले भी आप लगा के चेक कर लें, उस आगे भी और पीछे भी, तो हमारी दराज की बास्केट की फिटिंग काफ़ी अच्छे से आ जाएगी जैसे कि आप देख सकते हैं। तो मैंने इसके दोनों आगे और पीछे के पैकिंग को चेक कर लिया है किस जगह पर कितने पैकिंग रखने हैं। तो इस तरह से अगर हम दराज बनाते हैं तो काफ़ी आसान तरीके से हमारी दराज बन जाती है, क्योंकि दराज में ही सबसे मेन टाइम लगता है। दराज प्लाई की बन रही हो या फिर SS basket की फिटिंग हो रही हो तो दोनों है मुश्किल, अगर समझ लिया तो आसान है, अगर ना समझा तो काफ़ी मुश्किल है। तो दोस्तों हम इसे डेढ़ इंची ऊपर करके हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। जैसे हमने आठ इंची की बास्केट की पहले फिटिंग की थी, सेम इसी तरह से इसके जो ऊपर लगने वाली छः इंची की बास्केट है डेढ़ इंची ऊपर करके उसकी भी मार्किंग कर लेनी है राइट एंगल की मदद से। जो राइट एंगल है ये हमारा तकरीबन अट्ठारह इंची वाला है, तो ये बीस इंची के चैनल की काफ़ी अच्छे से मार्किंग कर देता है। जब हमारी मार्किंग हो जाती है उस मार्किंग पे एकोरेट हमें बीस नंबर की कील को लगा लेना है बिल्कुल सेम त, सेम तरीके से। जैसे हम जैसे हमारी मार्किंग उतरी है सेम उसी तरीके से कील को लगा लेना है, ताकि जब हम इस पर बास्केट की फिटिंग करें वो बिल्कुल राइट एंगल में आए। तो चैनल रखने के बाद हमने पहले ही इसका हिसाब लगा लिया था। ये जो हमारी प्लाई की टक्कर है उन्नीस एम एम की, जहाँ पर हमारी दराज का मत्था फिक्स होता है यानी बंद होता है, तो वो बिल्कुल हमारी फेस में है। यानी ये जो चैनल लगा है ये हमारा दो सूत या फिर ढाई सूत या फिर डेढ़ सूत जैसा मेजरमेंट आता है, हम बास्केट को रख के पहले ही चेक कर लेते हैं कितना पीछे हमें इसको लगाना है। तो इसी तरह से दोस्तों हमें हर चैनल में पैकिंग रखनी है। ये जो पैकिंग वाली बास्केट होती है ये बहुत ज़्यादा स्मूथ चलती हैं, क्योंकि अगर हम फिक्स पार्टीशन बनाते हैं और कैबिनेट बनाते हैं उसके अंदर हम SS basket की फिटिंग करते हैं तो फिक्स वाली पैकिंग, जो फिक्स वाली बास्केट की फिटिंग होती है वो इतनी प्रॉपर नहीं आती है। अगर हम दो सूत लूज़ कर लेते हैं उसके बाद में बास्केट की फिटिंग करते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट आती है और काफ़ी आसानी से न्यू कारपेंटर भी इसको फिट कर सकता है। दोस्तों ये ऊपर की भी हमारी बास्केट फिट हो चुकी है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। तो हम इसमें इस बात का खास ध्यान रखना है, जैसे जैसे हमारी बास्केट फिट हो तो उसके फ्रंट पर हमें इस तरह से एक प्लाई के पीस को रख के चेक कर लेना है। तो ये दराज जो है, ये बास्केट हमारी आगे है, यानी ये जो है देख, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो इसमें ये थोड़ा बिल्कुल प्रॉपर तरीके से नहीं आ पा रही है इसके फेस में। तो हमें अब इसके चैनल को थोड़ा पीछे करना है, यानी एक सूत हमें इसके चैनल को पीछे करना है। इसीलिए ये जो पेंच लगाया था मैंने, पहला पेंच लगाया था, वो चैनल में एक एडजस्टिंग वाला ऑप्शन होता है, उसके अंदर पेंच को लगा लेना है। उसके बाद हमारा चैनल एक से लेके दो सूत तक पीछे हो जाता है। तो हम इसे एक सूत पीछे कर लेते हैं ताकि जो हमारी जाली की आगे की जो पत्तियां होती हैं वो आगे ना आए, तो वो पीछे उनका होना ज़रूरी है। उसके बाद जब दोनों चैनल पीछे हो जाते हैं हम इसको फिर से रख के चेक कर लेते हैं। जो बास्केट की फिटिंग होती है काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, रियल में भी काफ़ी देर इसमें लग जाती है। दोस्तों उसके बाद जब इसके आगे हम पट्टी को चेक करते हैं तो ऊपर से नीचे तक हमें पट्टी को अच्छे से रख के चेक कर लेना है कि हमारी जो पत्ती है वो कहीं अड़ तो नहीं रही है, अगर किसी वजह से आगे है तो उसे पीछे कर सकते हैं। जब हम इसकी कटलरी की फिटिंग करते हैं तो हमें इसकी डेढ़ इंची ऊपर करके मार्किंग कर लेनी है, यानी जो छः इंची की बास्केट हमने इसमें लगाई है इससे हमें ये डेढ़ इंची ऊपर करके इसकी फिटिंग करनी है, इसकी चैनल की फिटिंग करनी है और कटलरी की फिटिंग कर लेनी है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं चैनल जो हमारी कटलरी है इसमें इस बात का ध्यान रखना है, मैंने इसमें चैनल की फिटिंग की थी लेकिन जो हमारी चैनल की पत्ती थी वो बिल्कुल सीधी नहीं आ रही थी, तो मैंने जो टक्कर टेप होता है उसके तकरीबन चार पीस की छोटे कटिंग की, उसके बाद इसके पत्ती के सेंटर में उस टक्कर टेप को रख दिया फेविकोल लगाकर, तो ये हमारी पत्ती बिल्कुल सीधी हो गई। तो इन बातों का ही इसमें ध्यान रखा जाता है, वरना हमारी कभी भी दराज स्मूथ नहीं चल पाती है। दोस्तों हमारी तीनों दराजों की फिटिंग हो चुकी है, यानी तीनों SS basket की फिटिंग कंप्लीट हो चुकी है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। उसके बाद जो ऊपर की बास्केट है सबसे ऊपर हमने कटलरी को लगाया, उसके बाद इसे भी चेक कर लेते हैं। जब ये हमारी तीनों फाइनल हो जाती हैं, हमने इसकी जो दराज के मत्थे होते हैं उसका कंप्लीट एक पीस की कटिंग की है। अब हम एक पीस में से तीन पीस को बनाएंगे, तो इससे पहले हम तीनों बास्केट को निकाल लेते हैं।
तो तीनों बास्केट हमारी निकल चुकी हैं। तीनों बास्केट निकलने का मेन रीज़न ये है, अब हमें इसमें स्क्रू को टाइट करना है। ये जो हमारे चैनल कैबिनेट में लगे हैं, इसमें हमें स्क्रू को टाइट करना है और जो हमने इसमें पैकिंग लगाई है उस पैकिंग के ऊपर फेविकोल को भी लगा लेना है, ताकि इन फ्यूचर हमारी जो पैकिंग है वो नीचे ना गिरे। क्योंकि अगर पैकिंग गिर जाएगी तो हमारा जो चैनल है वो प्रॉपर तरीके से चल नहीं पाएगा। तो इस बात का ध्यान रखना है। जब फेविकोल लग जाता है तो हमारे आगे की साइड पर तीनों पेंच को लगा लेना है। जैसे हमने तीन चैनल इसमें लगाए हैं तो एक एक एक्स्ट्रा पेंच को और लगा लेना है। तो इसमें बीच में पेंच को नहीं लगाना है, एक तो आगे लगाना है पेंच, उसके बाद सीधा इसके पीछे ही लगाना है। तो दो पेंच आगे हो गए हमारे और दो पेंच पीछे। एक चैनल में हमारे चार पेंच टाइट हो जाएं तो ये बहुत है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक हमारी बास्केट अपनी जगह से हिल नहीं सकती। अब अब हम तीनों बास्केट को लगा के चेक कर लेते हैं, कहीं पैकिंग पेंच लगाने की वजह से कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आई। तो इसको भी बार बार चेक करते रहना है। तो दोस्तों जब हमारे ये पेंच लग जाते हैं और हमारी बास्केट भी लग जाती है, उसके बाद हम इसकी टक्कर पर मास्किंग टेप को लगा लेते हैं इसके मत्थे की कटिंग करने के लिए। जो आठ इंची की और छः इंची के बीच का डिस्टेंस है, हमने उसके बीच में टक्कर टेप को लगा लिया और ये जो दोनों का बिल्कुल सेंटर करके या फिर जो छः इंची की हमारी बास्केट है उससे आधा इंची या फिर दो सूत नीचे करके हमें इसकी मार्किंग कर लेनी है। तो ये मैंने तकरीबन आठ इंची आठ इंची की जो बास्केट है उससे आधा इंची, छः इंची की बास्केट से आधा इंची नीचे करके मार्किंग की है। तो सेंटर में भी मार्किंग कर सकते हैं, जो इस दोनों के बीच के दोनों SS basket के बीच का डिस्टेंस होता है उसके हिसाब से मार्किंग कर लेनी है। तो उसके बाद जब मार्किंग हो जाती है, जो हमारी प्लाई का पीस है इस पर कुछ इस तरह से मार्किंग को उतार लेना है दोनों साइड से। एक छोटा सा निशान यहाँ पर उतार लेना है, एक ही दूसरी वाली साइड भी लेफ़्ट और राइट दोनों साइड पे उतार लेना है। उसके बाद जो हमारी मार्किंग आई है उस पर हम कटिंग कर लेते हैं। जो भी साइज आया है मेजरमेंट कर लेना है, जो साइज आए एक्यूरेट उसी में हमें कटिंग कर लेनी है सीधी पट्टी की मदद से। तो कटर मशीन से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। उसके बाद जो हम इसकी फिटिंग करेंगे उसके नीचे हमें थोड़ा ग्रुप रख लेना है ताकि ये टाइल से थोड़ा ऊपर हो जाए। उसके बाद ये जैसे कि आप देख सकते हैं थोड़ा यहाँ पर साइड में ग्रुप है, तो हमें इस ग्रुप को भी इस ग्रुप को ख़त्म करना है। तो हमें कटिंग करनी है, एक सूत की कटिंग आए या फिर आधे सूत की कटिंग आए, पहले हमें इसे मिला लेना है। उसके बाद दोस्तों अभी हमारी ये फाइनल कटिंग नहीं है, फाइनल कटिंग बाद में होगी। हम एक एकोरेट तीनों ये जो तीन मत्थे हैं हमारे इनके एकोरेट ग्रुप मिलाएंगे और अच्छे से इसके ग्रुप की कटिंग भी करेंगे। तो ये हमारी कटिंग फ़िलहाल हो चुकी है। उसके बाद बास्केट में कुछ इस तरह से रख लेना है और हाथ से पीछे से बास्केट को पकड़ के जो बास्केट की पत्ती है जैसे कि आप सामने देख ही सकते हैं, वहाँ पर पेन से या फिर किसी स्केच की मदद से मार्किंग को उतार लेना है। जब हमारी मार्किंग उतर जाती है उसके सेंटर में कील से या किसी पेन से निशान को ले लेना है ताकि जब हम बास्केट में इस मत्थे की फिटिंग करें, स्क्रू को टाइट करें तो स्लिप ना हो। तो हमने ये चार पे चारों जो है मार्किंग पहले पेन से उतार ली है। उसके बाद ड्रिल मशीन की मदद से इसमें चारों पेंच को टाइट कर लेना है।
कुछ इस तरह से, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। उसके बाद जब हमारे पेंच लग जाते हैं तो फिर से हम बास्केट की फिटिंग करके हमें चेक कर लेना है कि जो हमने मत्था फिट किया है वो किस तरह से आया है, सही आया है या फिर गलत आया है। दोस्तों ये जैसे कि आप देख सकते हैं आजकल जो बास्केट आ रही है उनमें कुछ इस तरह से ऑप्शन आता है स्क्रू को टाइट करने का, तो आपको चारों स्क्रू को टाइट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जब इसका स्क्रू टाइट होता है, ये इसका सबसे मेन खेल होता है कि ये थोड़ी जो हमारी SS basket होती है इसकी जो दराज का मत्था होता है ये कहीं से ज़्यादा होता है कहीं से कम होता है, इसमें गैप होता है। मैं आपको इसका काफ़ी आसान तरीका बता देता हूँ। ये जो हमने चार स्क्रू लगाए हैं, जो नीचे वाले स्क्रू हैं वहाँ पर टक्कर टेप के दो छोटे टुकड़े लगा दें तो ये बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा पैकिंग की मदद से। अब इसके बाद जो इसके ऊपर का है मत्था, उसकी भी सेम इसी तरीके से कुछ कटिंग कर लेनी है, जैसे कि आप देख रहे हो। तो उसकी भी मार्किंग कुछ इस तरह से उतार लेनी है, फिर उसकी सीधी पट्टी की मदद से कटिंग को कर लेना है। दोस्तों ये काफ़ी आसान तरीके से मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपकी भी समझ में आ जाए। जैसे कि आप देख ही सकते हैं जो कटलरी है इससे तकरीबन हमारा दो तीन सूत ये नीचे है मत्था लगा हुआ। उसके बाद इसकी भी जैसे हमने पहले लेफ़्ट और राइट वाली कटिंग की थी तो इसको भी बिल्कुल फेस में मिला लेना है। उसके बाद इसके नीचे पैकिंग को रख लेना है ताकि जो है हम जब इसकी बास्केट लगा लें तो ये आपस में ना आए। तो उसके बाद इसको इसी बास्केट के मत्थे के ऊपर रख के खोल लेना है। तो ये सबसे आसान तरीका है। तो न्यू कारपेंटर भी इस तरह से काफ़ी आसानी से बास्केट को लगा सकते हैं। उसके बाद इसके अंदर से मार्किंग को उतार लेना है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं जो पत्ती है हमारी बास्केट के अंदर लगी, ये चार पत्तियाँ होती हैं, इनके जो सेंटर वाला होल होता है उससे मार्किंग को उतार लेना है। तो ये बास्केट हमारी हिलनी नहीं चाहिए जब हम इसको खोलें, तो बिल्कुल बास्केट के ऊपर बास्केट का मत्था रख के इस तरह से मार्किंग को उतार लेना है। उसके बाद कील की मदद से चारों होलों को कर लेना है ताकि हमारा पेंच स्लिप ना हो। उसके बाद फिर से हम इसका जो मत्था है ऊपर वाला उसकी कुछ इसी तरह से फिटिंग करेंगे। तो हम ऊपर वाले मत्थे को भी खोल लेते हैं और नीचे वाले मत्थे की जो बास्केट है उसको भी खोल लेते हैं। जिस तरह से हमारी मार्किंग हमने मार्किंग की थी उस मार्किंग पर ही पौन इंची के स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। और जब हम इसकी दराज को बंद करते हैं, जो इसके फ्रंट पर थोड़ा बहुत गैप आता है, जो हम इसके पीछे ये पेंच लगा रहे हैं चार, इन्हीं पेंच के अंदर हम जो हमारी माइका के टुकड़े होते हैं या फिर पीवीसी जो टेप आता है उसके टुकड़े लगाकर अपनी दराज की मत्थे की काफ़ी अच्छे से सेटिंग कर सकते हैं। दोस्तों हमारे दोनों मत्थे काफ़ी अच्छे से फिट हो चुके हैं। अभी इनकी फाइनल कटिंग नहीं है, इनका फेस भी होना ज़रूरी है। जो इसके पास में पल्ला लगा हुआ है उसका भी फेस का ध्यान रखना है। इसमें हम जो हमारा हाथ का रंदा होता है लोहे का, उसकी भी हमें इसमें सहायता पड़ती है, उससे ही हम इसका फेस करते हैं ताकि जब हम इस पर लेमिनेट लगाएं जो इसके पास में डोर होता है या फिर कोई पल्ला होता है उसके बिल्कुल फेस में आ जाए।
पहले तो हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, इसको बिल्कुल फेस में कर लेते हैं। तो ये हमारा टॉप का लग रहा है, जैसे कि आप देख रहे हैं कटलरी का लास्ट है ये। तो इसको भी थोड़ा ध्यान से देखें, जो छः इंची की बास्केट है उसके ऊपर कटलरी का मत्थे को रखना है कुछ इस तरह से, नीचे थोड़ा सा ग्रुप देकर। उसके बाद कटलरी की जो फिटिंग होती है वो थोड़ी अलग होती है, क्योंकि कटलरी में स्क्रू नहीं आते, कटलरी में हुक टाइप आता है, उसी में हम पेंच को टाइट कर लेते हैं तो कटलरी हमारी फिट हो जाती है। दोस्तों ये जो हमारी कटलरी का ही मत्था फिट हो चुका है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख ही सकते हैं, ये हमने कुछ इस तरह से दो हुक लगा दिए हैं इसमें। इसमें ये लाइन आती है, उसी लाइन पर हमने हुक लगा दी, प्लस ये नीचे दो पेंच को लगा दिया और इसके नीचे पैकिंग भी लगाया है, ताकि जो हमारे मत्थे हैं सब बिल्कुल फेस में रहें एक्यूरेट। तो कुछ इस तरह से पैकिंग लगा सकते हैं। और इस बात का इसमें ध्यान रखना है, जब भी पैकिंग लगाएं फेविकॉल या जो एलपी होती है उसका यूज़ ज़रूर करें। तो तीनों मत्थे हमारे बिल्कुल कंप्लीट लग चुके हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। अब दोस्तों हमारी जब ये मत्थे इस तरह से फाइनल हो जाते हैं, उसके बाद इसका नंबर आता है इसकी फ़ाइनल कटिंग का। और इसकी फ़ाइनल कटिंग जब होगी जब इसके पास में डूर लग जाएगा। तो हम पहले इसके डूर को लगा लेते हैं कुछ इस, कुछ इस तरह से। दोस्तों ऐसे बास्केट होती हैं, इसके पास में हम डूर को लगा लेते हैं, क्योंकि मैंने वीडियो बनाने के लिए बास्केट को बाद में लगाया है, डूर के साथ नहीं लगाया। तो अब मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम या ये कहे परेशानी का सामना करना पड़ा वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि मेरे चैनल पर दराज से रिलेटेड, SS basket से रिलेटेड कोई वीडियो नहीं थी। दोस्तों अब हमें बिल्कुल ये डूर के फेस में इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इतना प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। जब हमारा ये डूर लग जाता है, जो हमारी डूर की टक्कर है बिल्कुल उससे आधा सूत या फिर मिलाकर उससे बिल्कुल कटिंग कर लेनी है, क्योंकि अभी हमें इसकी ग्रुप की भी कटिंग करनी है। फ़िलहाल अभी हम ये जो हमारा डूर है इसके फेस में करके कटिंग कर लेते हैं। तो सभी तीन मत्थों की हम कटिंग करेंगे कुछ इसी तरह से। तो ये एक मत्थे की तो हमारी कटिंग हो चुकी है। तो इसी तरह से दो जो और मत्थे हैं हमें सेम इसी तरीके से कटिंग कर लेनी है। अब जो हमारी ये, ये, ये इसका मत्था है, ये जो पास में हमारा डूर है, इसके पास में डूर है, इन दोनों के बीच में मत्था फिक्स हो जाएगा। जब ये बिल्कुल पूरी तरीके से फिक्स हो जाएगा तो हमारा जो ग्रुप की कटिंग है वो काफ़ी प्रॉपर तरीके से आएगी। तो ये जैसे कि आप देख ही सकते हैं। दोस्तों दराज बनाने का जो खेल है ये सिर्फ एक समझने का खेल है और काफ़ी आसान तरीके से हम दराज को लगा सकते हैं। और देखो वीडियो में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाती है, सबका लगाने का तरीका अपना अपना एक अलग होता है। दोस्तों अब हमें इसकी फ़ाइनल कटिंग करनी है। अब जो इसकी फ़ाइनल कटिंग है ये थोड़े ध्यान से करनी है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं इसमें हमें दो सूत का ग्रुप देना है। तो हमने एक फर्मा बना लिया था, प्लाई के पीस का एक फर्मा पहले ही बना कर रख लेना है और उसी की मदद से हमें सभी ग्रुप की मार्किंग कर लेनी है कुछ इस तरह से, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कुछ इस तरह से इसकी फ़ाइनल कटिंग करनी है। ये जो नीचे टाइल्स वाली जो कटिंग होनी है वो हमने अलग फर्मा बनाया था, उसी फर्मे के माध्यम से हमने इसके सभी डोर्स की कटिंग की थी नीचे की साइड की। जब हमारी ये मार्किंग हो जाती है, जो भी हमारी मार्किंग आती है, सूत सूत दो सूत की जो भी कटिंग आती है, उसको जो अब कटिंग करना है, इसका इस बात का ध्यान रखना है कटिंग करते हुए, जो हमारी मार्किंग है प्रॉपर उसी पे कटिंग होनी चाहिए, ना तो कम होनी चाहिए ना ही ज़्यादा होनी चाहिए। जो ये पट्टी होनी चाहिए कटिंग करने की, ये बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, क्योंकि जो दराज के ग्रुप होते हैं अगर इसमें थोड़ी बहुत भी मिस्टेक हो जाती है तो काफ़ी अजीब लगता है और काम की जो फिनिशिंग होती है वो भी बिगड़ जाती है। तो इस बात का खास ध्यान रखना है, जब भी कटिंग करें थोड़ा टाइम लगा कर करें, जल्दीबाजी दराज के काम में बिल्कुल ना करें, क्योंकि थोड़ी सी भी कटिंग हमारा काम और बढ़ा सकती है। अगर कटिंग एक्स्ट्रा हो जाती है तो पैकिंग वगैरह लगाकर दराज को बड़ा किया जाता है, उसके ग्रुप को सेम किया जाता है, क्योंकि ये जो दराज का ग्रुप होता है ये सामने होता है, बिल्कुल फ्रंट पे होता है, तो इस पर नज़र सबसे पहले पड़ती है। तो इस बात का खास ध्यान रखना है। दोस्तों जब ये तीनों दराज की कटिंग हो जाती है ना, तो ये जो हमारे दोनों डूर लगे हैं साइड में, इनके फेस में हमें अभी रंधा भी लगाना है। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ ये 19 एम एम की प्लाई लगाकर दराज की फिटिंग कर सकते हैं, ये अभी प्रोसेस ख़त्म नहीं हुआ, सिर्फ हमारी इसकी ग्रुप की कटिंग हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो हमारा ग्रुप भी काफ़ी अच्छे से आ चुका है। बास्केट फिट करने का ये तरीका कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। बास्केट पूरी तरीके से हमारी फिटिंग हो चुकी है। अब जो ये एक्स्ट्रा है हमें पेन से इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। उसके बाद जब ये मार्किंग हो जाए इस पर रंधे को लगा लेना है और लेमिनेट को चिपका देना है।
दोस्तों दराज बनकर कंप्लीट हो चुकी है, इस पर लेमिनेट हमने बाद में लगा ली थी, क्योंकि जो लेमिनेट लगाने का काम है ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। अगर इसको भी मैं वीडियो में दिखाता तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाती। दोस्तों मैं सभी वीडियो को काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बनाता हूँ, काफ़ी लॉन्ग हो जाती हैं, ताकि जो भी मैं काम वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक शेयर करूँ वो आपको समझ भी आए। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर देना, ना वीडियो को शेयर भी कर देना, ताकि सभी लोगों को एक सही आइडिया हो पाए दराज को बनाने का सही तरीका क्या होता है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलती रहे। और मैं कारपेंटर वर्क से जुड़ी सभी जानकारी काफ़ी आसान तरीके से समझाता हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, ताकि वीडियो के ही माध्यम से काफ़ी अच्छा आइडिया भी आपको मिल पाए। दोस्तों इस वीडियो से मैं अलविदा लेता हूँ, बहुत जल्द मुलाकात करूँगा एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक आप मेरे चैनल पर और भी वीडियोस अपलोड है उनको चेक कर सकते हैं, जरूर कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलेगा। खुदा हाफिज़।